Hello guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बची हुई पालक की सब्जी से बहुत ही ymmie और healthy पराठा। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें और इस रेसिपी को लास्ट तक देखें। अगर ये रेसिपी पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और नीचे दिए गए bell icon को ज़रूर दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर रेसिपी की वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये पालक की सब्जी बच गई थी, ये मैंने एक बाउल आटा ले लिया है। अब इसमें अजवाइन डाल देंगे और इसके साथ ही एक प्याज को मैंने बारीक बारीक कट कर लिया था। ये दो उबले आलू लिए हैं, इन आलू को कद्दूकस कर लेंगे अच्छे से, हाथ से मैश नहीं करेंगे, कद्दूकस करना है हमें आलू को। कद्दूकस करने से ये आटे में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और बहुत ही बढ़िया पराठे बनेंगे इसके। आलू और प्याज डालने से इस पराठे का टेस्ट दोगुना बढ़ जाता है। ये देखिए आलू कद्दूकस कर लिए हैं। अब इसमें हम मसाले ऐड कर लेंगे। लाल मिर्च आधी चम्मच, नमक एक चम्मच। नमक और लाल मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच आमचूर, आधी चम्मच garam masala. अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें अब टू थ्री स्पून ऑयल डाल देंगे। ऑयल की क्वांटिटी आप थोड़ी बढ़ा भी सकते हैं, तीन से चार चम्मच भी कर सकते हैं। आप थोड़ी थोड़ी करके पालक बीच बीच में आटे में डालते जाएंगे और आटे को गूंदते जाएंगे। पानी का यूज़ नहीं करना है, सिर्फ पालक से ही आटे को गूंदेंगे हम और बहुत ही बढ़िया पराठे बनेंगे। ये देखिए आटा गूंद चुका है। अब इसमें ये थोड़ा सा ऑयल ले लिया हाथ में मैंने और इसे फिर से एक बार अच्छे से गूंद लेंगे और इसे ढककर दस पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। ये देखिए आटा तैयार है। गैस पर तवा रख दिया है मैंने और ये आटे की लोई ले ली है। इसे हम रोटी की तरह बेल लेंगे। तवा भी गर्म हो चुका है। अब इस पर थोड़ा सा तेल लगा देंगे और पराठे को तवे पर रख देंगे और दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। पराठे को अच्छे से पका लेंगे। बहुत ही बढ़िया पराठा बनता है। इसे आप टिफ़िन में भी दे सकते हैं बच्चों को, दही या सॉस के साथ, और आप इसे किसी सब्जी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये देखिए पराठा तैयार है सर्व करने के लिए। मक्खन के साथ इसे आप सर्व कर सकते हैं, chutney के साथ सर्व कर सकते हैं। ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट कर दें, मेरे चैनल को subscribe भी कर दें। अगले।